हाय गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं amitriptyline Tablet के बारे में। यह टैबलेट किस बीमारी में उपयोग किया जाता है, इसके मोड ऑफ एक्शन को जानेंगे, इसके यूजेज को जानेंगे, इसकी Dose क्या होती है और इस टैबलेट को लेने के बाद साइड इफेक्ट क्या क्या देखने को मिलते हैं। सारी जानकारी आज की इसी वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। उससे पहले गुजारिश, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, इससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, तो कर दो यार। सबसे पहले बात करते हैं अबाउट amitriptyline की। तो amitriptyline एक तरह का ट्राईसाइक्लिक Antidepressant होता है, यानी कि ये डिप्रेशन में यूज होने वाली medicine होती है। इसकी जो फेमस ब्रांड नेम आती है वो Tryptomer 10 के नाम से भी आती है, 25 के 50 के नाम से भी मिल जाती है। कंपनी वाक हार्ट बनाती है। इसकी जो कंपोजिशन होती है उसमें amitriptyline 10 mg पाया जाता है। इसमें 50 M G, seventy five M G, twenty five M G और 100 एम जी की भी टैबलेट आपको मार्केट में मिल जाती हैं। बात करें इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, तो यहाँ शरीर में काम कैसी करती है, तो they block the reuptake of serotonin and norepinephrine in presynaptic terminals, यानी कि प्रीसाइनेटिक एक टर्मिनल होता है आपके ब्रेन में, तो वहाँ से सीरोटोनिन एंड नॉर एपिनेफ्रिन को रीअपटेक कर लेती है। ये ऐसे केमिकल्स होते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं जो आपकी बॉडी में इंजरी या पेन को ट्रांसमिट करते हैं ब्रेन तक। यानी आम भाषा में कहा जाए, अगर आपको पैर में चोट लगी है तो इसका सिग्नल ब्रेन तक पहुंचाने का काम करते हैं। तो इसको रीअपटेक कर लेता है amitriptyline, जिससे कि ये सिग्नल्स आपके ब्रेन तक नहीं जा पाते और आपको पेन का एहसास नहीं होता है। बात करें इसके मेन यूजेज के बारे में, तो इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है। तो सबसे पहला यूज है वोमिटिंग सिंड्रोम, यानी कि आपको अगर उल्टी आ रही है, मिचली भी आ रही है, चक्कर आ रही है, उसके साथ इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, तो उसमें किया जाता है। मेजर डिप्रेशन, अगर आपको बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है, हेडेक रहती है या फिर एंजाइटी रहती है, तो उस कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। नर्व पेन न्यूरल्जिया में इसका यूज़ किया जाता है, जैसे कि डिस्क बल्ज पेन हो गया, हर्निएटन डिस्क पेन हो गया, साइटिका पेन हो गया, या फिर नसों में आपके कहीं भी पेन हो रहा हो तो उस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। आपके बैक पेन में यूज़ किया जाता है, आपके जांघ में पेन हो रहा है या फिर कमर में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है इसी नस दबने के कारण, तो उसमें यूज़ किया जाता है। माइग्रेन अटैक, माइग्रेन एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें भी आपके सर में चारों ओर दर्द होता है और सीवियर हेडेक बना रहता है। इसके मेन यूजेज हैं। बात करें इसके Dose के बारे में कि इसकी Dose क्या हो सकती है, तो amitriptyline 10 mg की Dose कंडीशन के अनुसार और डिजीज़ के अनुसार डॉक्टर अपने द्वारा Dose को प्रिस्क्राइब करते हैं। इसे ओडी भी दिया जाता है और बीडी भी दिया जाता है। अगर 10 mg की है, 25 mg की या 50 mg की है, तो उसे आप लेकर एक बार अपने कंसल्ट क्वालिफाइड डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिए, क्योंकि इसके आपके शरीर पे बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं। आप इस टैबलेट को खुद से ख़रीद कर यूज मत कीजिएगा। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो इसके साइड इफ़ेक्ट क्या क्या देखने को मिले। सबसे पहले आपको नौजिया हो सकती है, यानी कि मिचली जैसी हो सकती है, वोमिटिंग की कंडीशन हो सकती है, आपको उल्टी बहुत ज़्यादा हो सकती है, ड्राउजीनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा चिड़चिड़ापन रह सकते हैं, वीकनेस की प्रॉब्लम आ सकती है, थोड़ा सुस्ती महसूस होगी क्योंकि ये सीडेशन भी काज करती है। टायर्डनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि आपको थकावट बहुत ज़्यादा लग सकती है। नाइट मेयर्स, नाइट मेयर आपको भूतिए जैसे सपने आएंगे, कुछ ऐसे अनप्लीजेंट सपने आएंगे जिसे आप पसंद नहीं करते। हेडेक हो सकता है, आपके सर में भारी दर्द हो सकता है, माइग्रेन की प्रॉब्लम हो सकती है। ड्राई माउथ, आपका माउथ बहुत सूख सकता है, तो इससे आप पानी बहुत ज़्यादा पिए। कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि आपके पेट में बहुत ज़्यादा ऐंठन होगी, गैस बन सकती है, एसिड बन सकती है। तो ये सारे इसके मेन साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर इसमें से आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट एक साथ दिख रहे हैं टैबलेट को लेने के बाद, तो अपने क्वालिफाइड डॉक्टर से ज़रूर एक बार इस टैबलेट के बारे में जाकर कंसल्ट कर लीजिए। तो थे amitriptyline ten M G tablet के बारे में, इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यूज के बारे में, इसकी Dose क्या होती है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या देखने को मिलते हैं आपकी बॉडी में। ध्यान रखना, ये एक माइंड से रिलेटेड टैबलेट होती है, तो इस टैबलेट को बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी मेडिकल स्टोर वाला बेच नहीं सकता है, यानी कि इसकी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।